दोस्तों अगर अभी तक आप सबको Facebook के अंदर Reels Bonus नहीं मिला है तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वलाऊं कि कैसे आप लोग Facebook का जो Reels Bonus है वो ले सकते हो आप मैं से बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा तो बता दूँ Facebook ने एक बहुत ही बड़ी अप्डेट लाए है जिस अप्डेट के अंदर Facebook के अंदर जितने भी लोग Reels अप्लोड करते हैं उनको फ्री में किसी को 100 डॉलर किसी को 500 किसी को 120 इसे साब से Facebook Reels Bonus दे रहा है जो कि एक महीने के अंदर यहां पर लिखा होगा 22 मही से लेके 22 जून तर तो ऐसे में बहुत सारे लोगों को जो है कि इस चैनल पर मैं Facebook से अर्निक करने के multiple तरीके बताता हूँ जिन तरीकों में से जो भी तरीका आपको असान लगता है उस तरीके से आप लोग अर्निक कर पाते हो चलिए दोस्तों अब हम लोग चलते हैं Facebook में मैं Facebook को ओपन करता हूँ अब यहां पर आपको समझना होगा कि किस हिसाप से आप ले सकते हो क्या क्या करना होगा तो यहां से ध्यान से देखना चलिए मैं यहां पर arrow पर क्लिक करता हूँ और यह आपको यहाँ पर एरो पर यह लोगों पर क्लिक करना है ठीक है यहाँ पर देखो वो जो free reals bonus है उसमें से बहुत सारे लोग बोल रहे थे भाई हमें नहीं मिला हम कैसे ले सकते हैं या फिर क्यों नहीं मिला वो सारा चीज मैं इस वीडियो में clear करके आपको बताऊंग अब यहाँ पे देखो कि यह जो है facebook का professional dashboard यहाँ पे आपको क्लिक करना है अब यहाँ पे जैसे आप लोग क्लिक करते हो तो आपके सामने कुछ ऐसा interface आएगा देखो यहाँ पे यह आपको दिख रहा होगा यह देखो यहाँ पे आपको टैप करना है जो सबसे उपर है मोहन यहाँ पे देखो कि तो 4.6K followers है और weekly challenge 93% remaining है अब चलिए इसी पे आपको टैप करना है जहाँ पे मैंने एरो लगया था ठीक है यहाँ पे मैं आपको समझाता हूँ अब देखो यहाँ पे आपको तीन option मिलेंगे एक तो मिलेगा यह monetization का दूसरा मिलेगा यह profile recommendation का जो की green है दोनों बहुत ही अच्छी बात है recommendable है और उसके नीचे मिलेगा आपको support ticket का जिसमें की अभी zero open ticket है यह किया है वो भी मैं आपको समझाओंगा और यहीं से आप लोग ले सकते हूँ just यहाँ पे support ticket पे आपको click करना है यहाँ पे click करोगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारे option मिलेंगे लेकिन मैं सारा option बताऊंगा तो लेट हो जाएगा monetization का section है इसी पे आपको tap करना है इस वाले tier के icon पे जो सबसे second last पे यह last होगे और second last होगे ठीक है इसी पे आपको tap करना है यहाँ पे tap करनेक बात यहाँ पे देखो आपको बहुत सारे चीजे मिलेगी कि क्या मत करेंगे program easability यह जो है यही पे click करेंगे जो कि इसका यह वाला arrow है ठीक है इसी पे हम लोग click करेंगे ऊपर आपको कोई यहाँ पे click नहीं करना है तो हमारे पास जितने भी facebook से अर्निक करने के तरीके हैं वो सब कुछ यहाँ पे show करेगा articles एक तो आपको यहाँ पे दिख जा आपको एडस और रहा है तो हम लोगों को यहाँ पे इस पर टैप करना है जो हमारा मेन है यह जो आपको दिख रहा होगा रील्स प्लेड बोनस अब यह रील्स प्लेड बोनस पर क्लिक करेंगे तो यह second number पर इस तीर आइक़न पर आपको क्लिक करने है अभी तक यार वीडि कर लो यहाँ पर बहुत यह अच्छी जानकारी देते हैं आपको ठीक है चलिए यहाँ पर रील्स प्लेड बोनस पर क्लिक करते हैं ठीक है और यहाँ पर जैसे रील्स प्लेड बोनस पर क्लिक करेंगे तो यह आपको समझाएगा कि यह किस तरीके से मिलेगा ठीक है और क्या क्राइटेरिया के अंदर अगर आपने कोई भी क्राइटेरिया मिस किया होगा तो आपको रिल्स प्ले बोनस नहीं मिलेगा क्योंकि आप मैं इसे बहुत सारे लोगों का यहीं सबसे ज़्यादा सवादा कि भाई आखिर कार हम लोग कौन सा ऐसा गल्दी कर रहें जिस वज़े से देखना उपर यह पहला नमबर जो आपको दिखा रहा है यह वाला जो उपर वाला है यह बता रहा है you must live in the United States अगर आप United States के अंदर हो तो आपको यह reals play bonus मिलेगा ठीक है और यहाँ पर आपको दिखेगा दूसरा नमबर कम से कम you must be at least 18 year old अब यह ज़रूरी नहीं कि आप 18 years old होने चाहिए आप नहीं भी हो फिर भी आप अपने data birth को change करके 18 years old वहाँ पर कर सकते हो ठीक है और दूसरा नमबर पर आपको दिखेगा meet you must meet community standards इसके जो community standards है उसको जो एकि आप सही से करके रखे हो यानि कि कोई ऐसा गंदा post अभी तक नहीं किया यानि कि page पे आपके कोई page है समिसू नहीं है कोई content monetization policy इसू नहीं है intellectual property या फिर unoriginal content limited originality of content या फिर कोई भी ऐसी चीज आपने कोई ऐसा गंदा इसका जो community standard का violation है उसको लंगर नहीं किया तो ही आपको मिलेगा ठीक है अब यहाँ पे देखो यहाँ पे और लिख्या होगा यहाँ पे you must pass the remain complaint with facebook partner monetization policy अब इसके कुछ partner monetization policy होते हैं जिसको भी pass करोगे तभी आपको मिलेगा अब यह partner monetization policy क्या होता है जैसे कि उसके अंदर यह भी आता है 18 years old को आप होने चाहिए या पिर कोई आप ऐसा content डाल रहे हो जो इसके content monetization के अंदर हो भी partner monetization के अंदर ही आता है ठीक है उसके नीचे और यहाँ पे दिखेगा आपको you must apply from an account that is older than 30 days अगर आपका facebook page या फिर profile 30 दिन पुड़ाना है तभी आपको मिलेगा ठीक है अब यहाँ पे आपको नीचे है तो यह दो को इसते ने साफसा पता है कि आपके जो page पे जो create है यहाँ पे जो last 30 days है 30 दिन उसके अंदर कम से कम 5 रिल्स upload होने चाहिए ठीक है तभी आपको मिलेगा और फिल्ड जो सबसे important यहाँ पे बता है you must receive at least 100k रिल्स play in the last 30 days last 30 दिन के अंदर आपके रिल्स पे एक यह यहाँ पर देखो क्या लिखे आइसनल है जो कि पूरा एकदम यह दो अगर आप एस सारा कुछ अगर सही रखते हो तो आपको जरूर मिलेगा तब जाके आप ज्वाइन कर सकते हो तो आपको नहीं मिलने वाला चाहे आपका page हो या फिर profile हो अगर नहीं है तो इस बार नहीं मिला तो आपको next time मिल जाएगे क्यूंकि जो इस पार जिनको मिला है हो सकता है उनको next time भी मिले लेकिन और सारे ने लोगों को भी मिलेगा तो यही सारी चीज़े आपको clear करके रखना है तब ही जाके आपको मिलेगा और मैं उम्मिद करता हूँ कि आपको इससे clear हो गया होगा कि अभी दक आपको नहीं मिला ह तो क्यूं नहीं मिला है तो इस सारी चीज़े पहले ठीक कर लो और आपको जो भी confusion था सभी इस वीडियो से उम्मिद करता हूँ किलियर हो गया होगा मिलते फिर किसी दूसरे वीडियो में तब तब अपना ख्याल लगना दूस्ता